Hello and a very good evening to all. Welcome to SSC Abhinay Maths and this is Radhika Gupta. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप लोगों ने टॉपिक में देखा कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कुछ विटामिन्स के बारे में। हमने बायोमोलिक्यूल्स के अंदर न्यूट्रिशन का टॉपिक जो है वो स्टार्ट किया। हमने पढ़ा कि भाई किस प्रकार से हमारी बॉडी के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो हमें ऊर्जा देने का काम करते हैं। पिछले सेक्शन के अंदर हम लोगों ने सारे डिटेल को पढ़ा था कि मैम जो अलग अलग शर्करा होती हैं, कार्बोहाइड्रेट होती हैं, कौन सी चीनी है, कौन सी उसमें से कार्ब्स हैं जो ऊर्जा दे रही हैं, इन सभी के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर पढ़ा था। अब मुझे एक बार तुम सभी यहाँ पर बताओ कि वहाँ तक सब कुछ क्लियर था। तो आज का जो टॉपिक है उसमें हम विटामिन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। मतलब देखकर तो मैम लग ही क्या होगा कि आप जितनी भी फल और सब्जियां हैं आज ज़रा उनकी तारीफ़ें करने वाले हैं, बट एक्चुअली में ये सभी फल, ये सभी सब्जियां आखिरकार हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल देखी जाती हैं। यही है जिसकी वजह से आपकी जो नॉर्मल बॉडी फंक्शन होती है वो यहाँ पर करती हुई दिखाई देती है। तो भाई सभी आ चुके हैं, सभी मुझे एक बार जल्दी से बता देंगे कि आप सबको ऑडियो वीडियो सारा कुछ यहाँ पर क्लियर है। नमस्कार, गुड इवनिंग। और आज पढ़ेंगे इन्हीं की तारीफ़ें, इन्हीं का फ़ायदा क्या है और क्या नुकसान देखा जाता है। कहने को मैम नुकसान तो कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ फ़ायदे भरपूर हैं, फ़ायदे भरपूर देखे जा रहे हैं। Good evening, good evening. चलो अब जल्दी से सेशन को शेयर करके आ जाएंगे सभी साथी, जितने भी साथी यहाँ पर उपस्थित हैं, ताकि भाई ज़्यादा से ज़्यादा साथियों का भला हो। और दूसरी बात कि जब भी मैम हम विटामिन्स की बात करते हैं तो हमसे आमतौर पे एक चीज़ कही जाती है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में, मम्मी कहती हैं, खूब डांटती हैं भाई ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अगर तुम्हें खाना है तो तुम विटामिन्स लो, अपने जितने भी फल हैं, अपनी जितनी भी सब्जियां हैं, इनको खाइए। आखिर ऐसा क्यों? कुछ तो फ़ायदा है ना इनका, तभी तो कहा जाता है बार बार कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हरी सब्जियां, फल, पत्तेदार सब्जियां, चाहे बात हमारे बॉडी के अंदर की हो, यानी कि इंटरनल फंक्शंस की हो कि हमारे बॉडी में कैसे हमारा पाचन हो रहा है, किस प्रकार से हमारी हड्डियां मजबूत हो रही हैं, या मैं कहूँ कि मैम हमारे स्किन की बात हो, हमारी त्वचा की बात हो, हमारे बालों की बात हो, अंदर की बात हो या बाहर की बात हो, भाई ओवरऑल कहानी तो यही संभाल रहा है। ठीक है, हरी पत्तेदार सब्जी हो, फल हो, हमारी डाइट में आखिरकार क्या-क्या चीज़ें उपस्थित हैं। क्लियर? तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं कि आपके जो विटामिन्स हैं वो कौन-कौन से देखे जाते हैं और किस प्रकार से उपस्थित होते हैं, हमारी हेल्थ के लिए क्या फ़ायदा यहाँ पर करते हैं। ठीक है, चलो तो सेशन को शुरू करने से पहले वही अपनी कलम कॉपी लेके बैठ जाओ, निकाल लो फटाफट से अपनी जो भी यहाँ पर इम्पोर्टेंट लगेगा उसको आप लोग नोट करते चलेंगे। क्लियर?
सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूं कि भाई हमने इस शब्द के बारे में लिखा जिसे हम कहते हैं विटामिन, ठीक है, हमने कहा कि मैम हम पढ़ रहे हैं किसके बारे में, विटामिन के बारे में। तो पहला ही सवाल बन जाता है कि भाई आखिरकार ये जितने भी विटामिन्स हैं इनकी खोज करता कौन है, कौन थे जिन्होंने इनकी खोज करी, कौन थे जिन्होंने पता किया कि अगर यह भी पोषक तत्व है तो इसमें कौन-कौन से अलग-अलग प्रकार देखे जाएंगे या किस फल में किस सब्जी में। हमारा मन में हमेशा एक कंफ्यूजन रहता है कि मैम एक बात बताओ, सारी सब्जियां एक समान, अब कौन से सब्जी को पर्टिकुलर पकड़ूं या कौन से फल को पर्टिकुलर यहाँ पर देखूं जिससे मुझे ये विटामिन मिल जाए, ये प्रोटीन मिल जाए, है ना। तो इन्हीं सारे डाउट्स को यहाँ पर क्लियर करेंगे। बिल्कुल ले सकते हो, बिल्कुल क्लास ले सकते हो जायसवाल जी। चलो, तो पहला ही क्वेश्चन, विटामिन क्या है एक प्रकार का? सबसे पहले तो मैम माइक्रो न्यूट्रिएंट है, जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा, यानी कि हमारा एक सूक्ष्म पोषक तत्व। सूक्ष्म पोषक तत्व, इसको मैंने दूसरा नाम भी दिया था कि ये डिफेंसिव पोषक तत्व या रक्षात्मक पोषक तत्व भी कहा जाता है, डिफेंसिव न्यूट्रिएंट भी यहाँ पे कहा जाता है। डिफेंसिव क्यों? क्योंकि ये रक्षा कर रहा है, रक्षात्मक पोषक तत्व। दोनों की ही डेफिनेशन समझे कि मैम अगर मैं कह रही हूँ ये सूक्ष्म पोषक तत्व है तो माइक्रो न्यूट्रिएंट है, क्वांटिटी भले ही मुझे जरा सी चाहिए हो लेकिन आवश्यकता भरपूर रहती है, ठीक है। सिमिलरली डिफेंसिव है, रक्षात्मक है, तो मैम क्या कर रहा होगा शरीर के अंदर? इम्यूनिटी बढ़ा रहा होगा। इम्यूनिटी कैसे बढ़ाएगा? हमारी एंटीबॉडीज को बना के, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा के, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता इसको क्या करता है? बढ़ाता है। बोलो सब समझ में आ रहा है बात? अरे बेटा पढ़ लो पढ़ लो, इन्हें देखो एग्जामिनर साहब ये थोड़ी पूछेंगे तुमसे कि भैया तुमने इंस्टाग्राम पे कितना समय व्यर्थ किया था। सवाल लिख देंगे कि बताओ विटामिन्स कहाँ आते हैं, माइक्रो में आते हैं, मैक्रो में आते हैं। तुम कहोगे नहीं नहीं ये तो मैम इंस्टाग्राम में दिख रहे थे हमें, हम तो इंस्टाग्राम चला रहे थे, है ना। चलिए, तो क्या है ये माइक्रो न्यूट्रिएंट है, डिफेंसिव न्यूट्रिएंट दिख रहा है। दूसरी अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो यही विटामिन्स की खोज, इसकी डिस्कवरी किसने करी, या कहोगे जो शब्द है विटामिन ये किसने दिया, तो नाम आता है फंक साहब का, कैसिमिर फंक। कब? 1912 के अंदर। सबसे पूछे जाने वाला सवाल कि भैया ये शब्द जो है वो यहाँ पर किसने दिया था, इसकी खोज जो है वो यहाँ पर किसने करी थी। चलिए, चलो भाई राधा आ गई हैं, बहुत बढ़िया। लिखो जल्दी जल्दी जो भी नोट करा। आज कुछ ऐसे सवाल पूछे जाएंगे जो आप लोग क्वेश्चन की फॉर्म में नहीं, पिक्चर के थ्रू बताओगे। और सेशन के एंड तक अगर तुम लोगों ने कबूल नहीं किया कि मैम ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आज से हम लोग जंक फूड नहीं, आज से हम लोग सिर्फ विटामिन्स खाएंगे। कैसे खाएंगे? सप्लीमेंट्स भी नहीं, हम सिर्फ प्राकृतिक तौर पे फल और सब्जियां खाएंगे। क्योंकि आपको जब फ़ायदे पता होते हैं, इंसान को क्या चाहिए, मैम हमें हमारा फ़ायदा बता दो। और जब तुम्हें फ़ायदे पता लग जाएंगे तो तुम खुद सोचोगे कि यार क्या ही फ़ायदा, हम जा कर के बाहर पैसा भी ख़राब करें, ऐसी चीज़ खाएं जो हमारे शरीर को भी ख़राब कर रही है, तो इसमें हमारा फ़ायदा क्या हो रहा है। ठीक है, चलिए नोट किया। अब अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि भाई क्या ये विटामिन्स हमारी बॉडी के अंदर बनते हैं, आंसर करो भाई, क्या ये विटामिन्स हमारी बॉडी के अंदर बनते हैं? तो तुम्हारे मन में फटाक से एक सवाल आएगा, मैम आप एक बात बताओ, अगर ये मेरे शरीर में ही बन रहे होते तो क्यों मेरी मम्मी मुझे सुबह शाम डांटती कि बेटा हरी सब्जी खा ले, क्यों बाहर का खाना खाता है, है ना, ये आज जा कर के समोसे खा लिया, आज चाउमीन खा लिया, आज बर्गर खा लिया, फिर मम्मी डांटना ही बंद कर देती हैं। तो एक्चुअली में नब्बे प्रतिशत ऐसे विटामिन होते हैं जो हमारे शरीर में संश्लेषित नहीं होते। आप लिखेंगे नाइन्टी परसेंट, ठीक है, नाइन्टी परसेंट विटामिन शरीर में नहीं बनते। और अगर शरीर में नहीं बनते, इसका मतलब हमें कहाँ से लेने पड़ेंगे, हमें डाइट से इनको पूरा करना पड़ेगा। हमें इसके लिए डाइट जो है वो अपनी अच्छी करनी पड़ेगी। Ninety percent vitamins are not synthesized in our body, ठीक है, they are obtained from diet, they are obtained from diet. कहाँ से आते हैं ये? हमारी डाइट से मिलते हैं, हमें हमारे खाने से, भोजन से मिलते हैं, हमें हमारे भोजन से मिलते हैं। चलिए क्लियर। अब मैम मैं सिंपल सी बात करूं कि आपने तो हमें इतनी बात बता दी कि भैया देखो ऐसा है कि तुम्हें अगर विटामिन्स लेने हैं तो भरपूर मात्रा में तुमने क्या खाना होगा, तुमने हरी पत्तेदार सब्जियां खानी होंगी। मगर मैम आप एक बात बताइए, मार्केट में ढेर सारे ऐसे सप्लीमेंट्स अवेलेबल हैं, ढेर सारी गोलियां आती हैं मल्टीविटामिन्स की, ठीक है। जब सप्लीमेंट्स आ रहे हैं, जब गोलियां अवेलेबल हैं, तो फिर मैं क्यों अपना स्वाद खराब करूं, क्यों खाऊं सब्जियां? मन में आता है। हमेशा याद रखना, आप जब भी दवाइयों के ऊपर रिलाई करते हो, आप जब भी सप्लीमेंट्स के ऊपर रिलाई करते हो ना, तो ये चीज़ें हमें फ़ायदा नहीं, हमें नुकसान ही पहुंचाती हैं। आप जितनी ज़्यादा एंटीबायोटिक खाओगे, जितनी ज़्यादा दवाइयाँ खाते हो, वो कहीं ना कहीं जा कर के आपके लिवर को ख़राब करती हैं, आपके लिवर पर अफेक्ट डालती हैं।
जिस कारणवश आपको ज़्यादा मात्रा में इन गोलियों पर रिलाई नहीं करना चाहिए। आपको क्या खाना चाहिए? आपको प्राकृतिक तौर पे, आपको प्राकृतिक तौर पे जो खाना है उसका सेवन करना चाहिए, यानी कि सब्जियां खाओ, फल खाओ, रोटी खाओ, चावल खाओ, जो घर में एक बैलेंस डाइट जिसे हम कहते हैं कि एक थाली के अंदर हमारा ये पूरा कंप्लीट भोजन यहाँ पर होना चाहिए, उसको कहते हैं बैलेंस डाइट। ठीक है, चलिए कैप्टन भानु, क्लास अब आपकी यही हो रही है रोज शाम छः से आठ बजे। ठीक है, चलिए भाई, कंप्लीट बायो होगी, कंप्लीट फिजिक्स होगी, ठीक है, कंप्लीट बायो होगी, कंप्लीट फिजिक्स होगी, कंप्लीट केमिस्ट्री होगी, पूरी साइंस का A to Z batch है जो आप लोगों के लिए स्टार्ट किया है डेली शाम को छः बजे से आठ बजे तक। तो समझ आ रहा है सबको, गोलियां नहीं खानी है, सप्लीमेंट्स नहीं खाने। ये नहीं है कि डॉक्टर साहब के पास गए, केमिस्ट के पास गए, भैया ज़रा एक विटामिन ई की गोली देना। क्या करना है, हमें फेस पैक बना के लगाना है। ये नहीं है कि हरी पत्तेदार सब्जियां खा लो जो अंदर से खुद ही जो नेचुरल ब्यूटी है वो तुम्हारी आ जाए, नहीं। क्लियर? तो ये गोलियां जो हैं इन पे हमें ज़्यादातर रिलाय नहीं करना चाहिए। लेकिन एक सवाल कि क्या जितने भी आपके विटामिन हैं, जितने भी आपके खनिज पदार्थ हैं, क्या ये केवल आपको प्लांट सोर्सेज से मिलते हैं? क्यों भाई एक बात बताओ, क्या ये केवल तुम्हें प्लांट सोर्सेज से मिलते हैं या फिर कोई और भी सोर्स देखा जाता है? क्या केवल जो हम बार बार कहते हैं सब्जी फल, फल और सब्जी है, जल्दी से बताइए। हाँ, स्पाइसेस फूड भी नहीं, जितना तेज मिर्च मसाला और तीखा नहीं होना चाहिए। चलो जल्दी से बताओ कि क्या ये बात सही है या गलत है, ट्रू है या फॉल्स है? तुम्हें क्या लगता है केवल प्लांट्स के ही ऐसे सोर्सेज होते हैं जहां से हमें फल और सब्जियां या हमें विटामिन्स और मिनरल्स मिल सकते हैं? नहीं मैम, ऐसा नहीं है, है ना। बहुत सारे लोग इसको अंडो, अंडे से, रेड मीट से, यहाँ से भी ऑब्टेन करते हैं। तो ऐसा कोई भी चीज़ यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि भैया ये केवल और केवल हमें प्लांट से ही मिल रहे हो, ये कथन यहाँ पर गलत हो जाएगा। और उसी तरीके से जब आप अपने विटामिन्स को देखते हो तो ये विटामिन्स मुख्य तौर पर हमारे कितने देखे जाते हैं, दो प्रकार के देखे जाते हैं। एक ऐसे जो पानी में घुलनशील हैं, दूसरे ऐसे जो वसा में घुलनशील दिखाई देते हैं। क्या लिखेंगे यहाँ पर? विटामिन्स तक तो मैम ठीक था, लेकिन यही विटामिन दो प्रकार के मुझे दिखाई दे रहे हैं, एक तो ऐसे जो वसा में और दूसरे ऐसे जो पानी में घुलनशील दिखाई देते हैं। पानी में घुलनशील, और दूसरे कौन है जो आपके वसा में घुलनशील दिखाई दे रहे हैं।
क्लियर, जिन्हें हम फैट सोल्यूबल या वाटर सोल्यूबल यहाँ पर कहते हैं, या फैट सोल्यूबल या वाटर सोल्यूबल यहाँ पर कहते हैं। विटामिन्स के दो अलग अलग प्रकार। इसी में हम जो पढ़ते आ रहे हैं कि भैया फैट सोल्यूबल में चार दिखते हैं, जिन्हें हम कीड़ा के नाम से जानते हैं, विटामिन के, ई, डी और ए। कीड़ा की ट्रिक से हम इन्हें याद करते हैं। और पानी में घुलने वाले दो होते हैं, जिन्हें हम विटामिन बी और विटामिन सी के नाम से यहाँ पर जानते हैं। तो अलग अलग प्रकार से आपके जो विटामिन हैं वो आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। कुछ पानी में घुलते हैं और कुछ आपके वसा में घुलनशील दिखाई देते हैं। नोट करेंगे इसे, सब में मिलता है, देखो ऐसा नहीं है, आपके सब्जियों के अंदर भी होगा, गाजर में भी होगा, फलों में भी होगा, ठीक है, नॉन वेजिटेरियन सोर्सेज जो है वहाँ पर भी होगा। तो केवल ऐसा नहीं है कि केवल प्लांट सोर्सेज में ही है, केवल सब्जियां ही सब्जियां खानी है। जो नॉन वेजिटेरियन खाते हैं वो भैया नॉन वेजिटेरियन सोर्स से लेते हैं, और जो वेजिटेरियन आदमी है वो अपना, क्लियर। अब एक एक करके यहाँ पर बात करेंगे। ये जो वसा की बात कर रहे हैं, पानी, वसा, ये सब हमारे पोषक तत्व होते हैं। वसा भी अभी हम आगे बात करेंगे इसके बारे में। जो फैट होता है ये भी हमारा एक मैक्रो न्यूट्रिएंट, मुख्य पोषक तत्व के अंदर देखा जाता है। आपके कार्बोहाइड्रेट से तीन गुना ज़्यादा एनर्जी देता है, लेकिन साथ साथ में तीन गुना ज़्यादा चर्बी भी चढ़ा देता है, मोटापा भी बढ़ा देता है। तो इसीलिए फैट का कंजम्पशन ज़्यादा नहीं करना चाहिए, ऑयली चीज़ें ज़्यादा यहाँ पर आपको नहीं खानी चाहिए, ठीक है, ऑयली चीज़ें ज़्यादा यहाँ पर नहीं खानी चाहिए। अब जब इनके ऊपर सवाल आएंगे तो फिर सोचोगे कि मैम ये सवाल कैसे हल होंगे, इसलिए थोड़ा ध्यान दे लो, है ना, फोकस बना लो कि किस प्रकार से किस प्रकार से आपके यहाँ पर देखे जाते हैं। इन्हीं के अंदर ये कीड़ा की जो कैटेगरी है ये तो मैम हमारी वसा में घुल रही है, लेकिन बी वाले बी वाले एक नहीं होता, बी के बहुत सारे, बी का पूरा एक कॉम्प्लेक्स होता है। कई बार सुना मुंह में छाले हो जाते हैं तो घर पे सुनने को मिलता है कि भैया बी कॉम्प्लेक्स के कैप्सूल खा लो, कई बार सुना होगा, ठीक है। तो ये बी की कमी की वजह से आपको दिखाई देता है। बी वाला B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व में बटा हुआ है। तो ये पूरा का पूरा सेट हमारा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहलाता है। क्या कहलाएगा भाई? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। इसके बाद हमारा सी आ जाता है और दोनों ही मिलकर के आपके पानी में घुलनशील दिखाई देते हैं, यानी कि वाटर सोल्यूबल विटामिन्स दिखाई देते हैं, ठीक है। वाटर सोल्यूबल विटामिन ये सारे हमें यहाँ पर दिख रहे हैं। और बचा हुआ एक कीड़ा, कीड़ा क्या है? फैट में या वसा में घुलनशील दिख रहा है। अब तक पूरे जैसे कोरोना काल चल ही रहा है, ऐसा नहीं है कि ख़त्म हो गया हो, कभी भी आपके केसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं, लेकिन एक चीज़ जो है वो ख़त्म नहीं हुई है। आपसे ये डॉक्टर साहब का कहना कि भैया विटामिन बी और सी लेते रहो, विटामिन बी और सी लेते रहो, ऐसा क्यों? क्योंकि मैम यही दोनों पानी में घुलनशील ऐसे विटामिन हैं जो हमारी बॉडी में इम्यूनिटी बढ़ाते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। इसीलिए कहा जाता है इनकी मात्रा शरीर में कम नहीं होनी चाहिए। बोलो भाई, बात समझ में आ रही है? जल्दी से बताओ। हाँ, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, इवन सारे विटामिन आपके शरीर के कहीं ना कहीं किसी ना किसी फंक्शन को अफेक्ट कर रहे हैं। तो एक एक करके सबकी बात करेंगे और ध्यान देंगे कि किसकी कमी से क्या चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। आइए सबसे पहले बात करते हैं हमारे विटामिन ए के बारे में। एक ट्रिक से सिंपल याद रखेंगे। चलो मैम आपने बोला विटामिन ए, ए जो है जब भी ए की बात आएगी ये हमारी आंखों के लिए बहुत अच्छा देखा जाएगा। इसका एक कनेक्शन होता है जो हमारी आंखों के साथ देखने को मिलता है। आप जब भी कहोगे कि मैम आंखों में हमें कुछ भी दिख रहा है, वो किसकी वजह से दिखता है? बताओ भाई, किसकी वजह से दिख रहा है? कहीं ना कहीं तो तुम्हारी वो इमेज छप रही होगी, कहीं ना कहीं तो तुम्हारी इमेज छप रही होगी। वो पर्दा जहां आपकी इमेज बन रही है, हमने आंखों से देखा। अब हमारी आंखों में जो इमेज बन रही है आपको देखने के बाद वो हमारे पर्दे पे बन रही है। पर्दे से एक नर्व, एक नस जाती है जो हमारे ब्रेन तक सूचना लेकर जाती है कि भैया तुमने जिसे देखा वो कौन है। क्लियर? तो उसी प्रकार से मैम जब भी मैं आंखों के पर्दे की बात करूंगी उसको नाम दिया जाता है रेटिना, और कहीं ना कहीं इसी रेटिना से विटामिन ए का नाम पड़ा रेटिनॉल। ठीक है, इसको रिलेट करके हमने इसलिए पढ़ा क्योंकि ये रेटिनॉल जो है या विटामिन ए जो है ये हमारी आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है। किसके लिए? हमारी आंखों के लिए बेहद अच्छा दिखाई देता है। अगर इसकी कमी भी होती है तो भी हमारी आंखों में ही जो डिसऑर्डर्स हैं वो हमें देखने को मिल जाते हैं। मुख्य तौर पे हमारी आंखें कमज़ोर हो जाती हैं। समझ पा रहे हो? तो याद रखेंगे दो चीज़ें कि मैम विटामिन ए आंखों के लिए अच्छा है, ए वन को कहते हैं रेटिनॉल, ठीक है। ऐसे ही विटामिन ए टू भी होता है जिसको नाम देंगे D hydroxy retinol, D hydroxy retinol किसके लिए अच्छा है? आंखों के लिए ये अच्छा यहाँ पर देखा जाता है, हमारे विजन को मेंटेन करता हुआ दिखाई देता है। पढ़ लो बेटा, पढ़ लो, है ना। विटामिन ए क्या कर रहा है? दोनों ही चीजें, विटामिन ए वन का भी नाम याद रखना, ए टू का भी याद रखेंगे। तो ए जो है वो आंखों के लिए हेल्पफुल है। तो मैम कैसे हेल्पफुल है आंखों के लिए, ऐसा क्या हमें देखने को मिलता है? देखो जनरली हमने लिखा सबसे पहले हेल्प इन विजन, ठीक है, ये किसमें मदद कर रहा है? दृष्टि में मदद करता है, उसको बढ़ावा देता है। लेकिन मैम अगर मैं आपसे एक बात बोलूं कि कहाँ कहाँ हमें सबसे ज़्यादा मात्रा में मिलेगा, ठीक है, कहाँ कहाँ हमें ये सबसे ज़्यादा मात्रा में मिलेगा जिससे मैं अपनी दृष्टि को, अपने विजन को, अपनी आंखों की पावर को बढ़ा सकूं, वो सभी डेयरी प्रोडक्ट्स में, जितने भी दुग्ध उत्पाद हैं, सबसे ज़्यादा मात्रा अगर देखी जाए, आप में से अगर कोई भी ऐसा हो या आपके जानकारी में कोई भी ऐसा हो जिन्हें लगता है कि उनके शरीर में इस विटामिन की कमी है, तो सबसे ज़्यादा मात्रा विटामिन ए की गाजर के अंदर देखी जाती है। किसके अंदर? गाजर के अंदर, कैरेट के अंदर। उसके अंदर बीटा कैरोटीन नाम से देखेंगे यहाँ पर, अगर आप गाजर की बात कर रहे हो, कैरेट की बात कर रहे हो, इसके अंदर उपस्थित होता है बीटा कैरोटीन, ठीक है, बीटा कैरोटीन ये सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है, ठीक है, सबसे अच्छा स्रोत किसका? विटामिन ए का। ये क्या करता है? हमारी आंखों के अंदर, हमारे रेटिना में एक रेटिनोइक एसिड को बढ़ावा देता है, इसको मेंटेन करके रखता है एंड अल्टीमेटली हमें क्या क्या करता है, हमें जो दृष्टि है, जो हमारा विजन है, उसको यहाँ पर उसको यहाँ पर बनाने का काम कर रहा है। बोलो, बात समझ आ रही है सबको? बोलो भाई। हाँ सचिन जी, अभी थोड़ा सा ध्यान देना है ना। चलो, और जिन लोगों ने भी सेशन को शेयर नहीं किया है, बेटा देखो कंजूसी करने से कुछ नहीं होगा, है ना। ज्यादा से ज्यादा जितने भी तुम लोग इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे लगे रहते हो ना, सेशन को शेयर वेयर करते रहा करो। तो हमारे विजन में हेल्प कर रहा है। सबसे ज़्यादा कहाँ है? गाजर के अंदर है। और कहाँ होगा? डेयरी प्रोडक्ट्स में होगा। ठंड का मौसम चल रहा है, शकरकंद खाते हो, है ना, आपका डेयरी प्रोडक्ट्स के अलावा, दुग्ध उत्पाद के अलावा शकरकंद में दिखेगा। इन सब में इसके जो बेस्ट टू बेस्ट आप कहते हो कि भाई सोर्सेज हैं, वो यहाँ पर मिल जाएंगे। दूध में, पनीर में, अंडे में, इन सब में आपको देखने को मिलेगा। दूसरी चीज़ मैम, मम्मी हमेशा यही कहती हैं कि बेटा रात को जब आप सोते हो तो दूध पी के सोना चाहिए, इसीलिए कहती हैं कि दूध बेसिकली आपके विटामिन ए का बहुत अच्छा सोर्स है। क्या करेगा? आपकी विजन में हेल्प करेगा, आपकी आंखों को जो है, पूरे दिन तो पढ़ाई करी है तो रात में कम से कम तुम थकान में जब आराम से दूध पीकर सोओगे तो तुम्हारी आंखों के लिए भी वो फायदेमंद रहता है। तो इसीलिए याद रखेंगे इसके सबसे अच्छे स्रोत यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। लेकिन मैम बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मान लो कि मैं नहीं बिल्कुल दूध वूध भी नहीं पीता, मैं गाजर भी नहीं खाता, ठीक है, मैं तो सिर्फ बाहर की चीज़ें खाता हूँ। हाँ हाँ बेटा, जो रेटिना होती है उस पर उल्टी इमेज बनती है, आपकी इन्वर्टेड इमेज बनती हुई दिखाई देती है, ठीक है।
चलिए, तो अगर मैं बात कर रही हूँ कि गाजर के अंदर बीटा कैरोटीन है, ये हमारी आंखों के लिए अच्छा है। मान लो कोई व्यक्ति है जो नहीं खाता, जो विटामिन ए लेना ही नहीं पसंद करता, वो सोचता है सप्लीमेंट्स ले लूंगा काम बन जाएगा, वो भी नहीं ले पाता, व्यस्तता इतनी होती है मैम, टाइम इतना ज़्यादा उसके पास नहीं है कि वो उन सप्लीमेंट्स को भी ले पाए। तब उसकी बॉडी के अंदर ऐसे डिसऑर्डर्स बनते हैं जो हमारी आंखों को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहला डिसऑर्डर जिसे हम कहते हैं नाइट ब्लाइंडनेस या रतौंधी। क्या कहा जाता है? नाइट ब्लाइंडनेस या रतौंधी। अब इस पिक्चर को जरा ध्यान दो, दो फोटोज हैं यहाँ पर। एक तरफ आपको कुछ क्लियर सड़क, घर सामने रोड दिख रही है, दूसरी तरफ शायद बहुत ही ज्यादा धुंधला दिखाई दे रहा हो, कुछ नजर भी आपको यहाँ पर ना आ पा रहा हो, है ना, कुछ नजर भी आपको ना आ पा रहा हो। तो मैम ये कहानी होती है रतौंधी की। जिस व्यक्ति की नॉर्मल आंखें हैं, नॉर्मल विजन है, ठीक है, वो तो प्रॉपर चीजें देख पा रहा है रात के टाइम में, लो लाइट में, जब अंधेरे में या बहुत कम डिम लाइट होती है उस टाइम पर अगर आपको नॉर्मली दिख रहा है तो ठीक है, अगर आपको नहीं दिख पा रहा तब हम कहते हैं कि भैया इसको रतौंधी जो है वो देखी जा रही है। रतौंधी कह लो, नाइट ब्लाइंडनेस कह लो, ठीक है, या इसको नाम दिया जाता है निक्टेलोपिया। निक्टेलोपिया जिन लोगों के अंदर मायोपिया होता है, जिनको निकट दृष्टि दोष होता है, पास का दिख जाता है, दूर का नहीं दिख पाता, दूर का देखने में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, ठीक है, उन लोगों की जब मायोपिया बढ़ता चला जाता है, परसिस्ट करता है बहुत लंबे टाइम तक, या मायोपिया ठीक नहीं हो पा रहा है बहुत लंबे समय से, आपका मायोपिया जो है वो केवल घटने की जगह बढ़ता ही जा रहा है, तब भी वह रोग आपका नाइट ब्लाइंडनेस के अंदर कन्वर्ट होता हुआ दिखाई देता है। तो आप कहते हो कि भाई विटामिन ए की अल्टीमेटली कमी है, निकट दृष्टि दोष है, आप इसको यहाँ पर रिलेट कर सकते हैं कि कैसे हमारा जो रतौंधी है वो बनता हुआ दिखाई देता है। बोलो, बात समझ आ रही है? टेलीग्राम का लिंक, टेलीग्राम आप चेक कर सकते हो, SSC abhinay maths के नाम से आपको जो टेलीग्राम पेज है वो मिल जाएगा। बोलो बोलो फटाफट से बोलो। ये नॉर्मल विजन है, इसमें ऑलमोस्ट सब आप लोग देख पा रहे होंगे। तो ये पहला डिसऑर्डर देखने को मिलता है जो हमारी आंखों में किसकी कमी से हो रहा है, due to deficiency of vitamin A. किसकी कमी से? विटामिन ए की कमी से। क्लियर? एंड अल्टीमेटली फिर कहोगे मैम निक्टलोपिया कह लो या नाइट ब्लाइंडनेस कह लो, एक ही बात है। रात में लो लाइट में, डिम लाइट में बहुत कम दिखना, उसे हम रतौंधी यहाँ पर कह रहे हैं।
हाँ, इसके बाद आता है मैम दूसरी चीज, दूसरा डिसऑर्डर जिसमें आपकी ये जो कॉर्निया है, आप देख पा रहे हो ये जो हमारी आगे की तरफ सफेद सफेद कॉर्निया है, ये क्या कैसी हो जाती है, अपारदर्शी हो जाती है। इस रोग को या इस डेफिशिएंसी डिसऑर्डर को बोला जाता है केराटोमलेशिया। केराटोमलेशिया। इसके अंदर क्या होता है, हमारी कॉर्निया अपारदर्शी हो जाती है। आप लिखेंगे हमारी कॉर्निया कैसी हो जाती है, अपारदर्शी हो जाती है। ठीक है, कॉर्निया बिकम्स ओपेक। बोलो भाई, ये रोग भी हमारा विटामिन ए की कमी से दिखाई देता है। एक बात बताओ, तुम लोगों को कभी-कभी क्या हो जाता है, ये सवाल SSC नहीं पूछता तो भैया कौन पूछता है ये बताओ। फिर SSC कहेगा मैं नहीं तो कौन बे। अरे पूछा जाता है, कई बार आता है विटामिन के ऊपर। तुम अभी जीडी का पेपर हुआ, जीडी में भी आपसे विटामिन से सवाल आया है। आप किसी भी एग्जाम को देखो, अभी सीजीएल 2022 दिसंबर की पहली शिफ्ट में ही आपसे पूछा गया था कि आपका विटामिन की कमी से क्वेश्चन बन रहे थे, हर शिफ्ट में बन रहे थे कि ए की कमी से क्या होता है, डी की कमी से क्या होता है, केराटोमलेशिया कहाँ दिख रहा है, रिकेट्स किसकी कमी से हो रहा है, कौन फिर कौन बताएगा ये आंसर, ये बताओ बेटा। रेलवे हो, SSC हो, तुम्हारे अन्य कोई स्टेट एग्जाम हो, ठीक है, आपका विटामिन टॉपिक क्योंकि बेसिक है मैम, बेसिक क्यों कहेंगे, क्योंकि देखो भाई इसकी नॉलेज हर किसी को होती है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्हें डाइट के बारे में शायद ना पता हो, मैम पढ़ते रहते हैं हमें पता ही नहीं। एक इतना बेसिक टॉपिक है, आपको पता होना चाहिए, और यहाँ से सवाल भी आपका मुख्य तौर पे बनता है। तो ये तो मत कहना कि मैम ये सवाल जो है वो नहीं आता, ठीक है। चलिए, तो केराटोमलेशिया क्या है, इस प्रकार से देखा जाता है। अब मैम इससे एक रोग और देखने को मिलेगा, जिस रोग में हमारे दिल में चाहे कितना भी दर्द हो, कितना भी दुख हो, हम चाहे कितने भी उदास हों, हम रोना भी चाहते हो लेकिन हम रो नहीं पाते, उसको कहते हैं जीरोप्थेल्मिया। ठीक है, आप आंखों से आंसू बहाना चाहते हो बट आंसू नहीं बन पा रहे हैं। अब नहीं बन पा रहे, क्यों नहीं बन पा रहे मैम? कुछ तो ऐसा होगा ना हमारी आंखों में जहां से आंसू बनते हैं। कहाँ से बनते हैं वो? हमारी ये ऊपर इधर देखो, यहाँ पर ये क्या है, ये हमारी अश्रु ग्रंथि है। ये क्या है, हमारी अश्रु ग्रंथि दिखाई दे रही है, हमारे टीयर ग्लैंड्स दिख रहे हैं। ये रहे मैम हमारे जो टीयर ग्लैंड्स होते हैं। होता क्या है कि मैम यहाँ से ये जो लेक्रिमल ग्लैंड कह लो, टीयर ग्लैंड कह लो, यहाँ से जितने भी आंसू बनते हैं वो सूख जाते हैं।
विटामिन ए की कमी से। और मत खाओ, दूध मत पियो, और गाजर मत खाओ। इसीलिए बोलती है मम्मी कि बेटा दिल में दर्द होगा, है ना, अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी, आंखें जो है ड्राई हो जाती हैं, ड्राई आई कंडीशन हो जाती है, आंखें बहुत ज़्यादा सूखी सूखी सी हो जाती हैं। वरना कुछ लोगों की आंखें देखोगे जो कहते हो ना आंखों में नशा, अरे नशा वशा कुछ नहीं होता, आंखों में आंसू, ये जो आंखें गीली होती हैं वो इन्हीं अश्रु ग्रंथि की वजह से होती हैं। आंखों के अंदर क्या है? आंखों के अंदर ये आंसू बना रही हैं, आंखों के अंदर यही आंसू बना रही हैं। इसीलिए कहा जाता है कि आंखों में आपके जितने भी रोग हैं वो विटामिन ए की कमी से देखने को मिल जाते हैं। ये क्या दिख रहा है मुझे यहाँ पर? अश्रु ग्रंथि, लेक्रिमल ग्लैंड, या हिंदी में इसको यहाँ पर लिखेंगे अश्रु ग्रंथि, या आप इसको बोलते हो टीयर ग्लैंड। अब टीयर ग्लैंड है तो भाई टीयर बनाएगी, आंसू बनाएगी, और मैम आंसू जब नहीं बन पाते, वो किसकी कमी से नहीं बन पाते? विटामिन ए की कमी से नहीं बन पाते। उस रोग को नाम दिया जाता है जीरोप्थेल्मिया। जीरोप्थेल्मिया हिंदी में क्या कहेंगे इसको? हिंदी में बोलते हैं इसको शुष्का पिशाक। शुष्का, एक सेकेंड, पिशाक। ये है आपका तीसरे नंबर का आंखों का डिसऑर्डर, जो किस वजह से हो रहा है? आंखों के अंदर, आंखों के अंदर आपके विटामिन ए की कमी से दिखाई दे रहा है। बोलो भाई, बात समझ आई सबको? मैम यूपी कब आएंगी? बेटा अभी तो कुछ पता नहीं है, ठीक है। चलो जल्दी से बताओ, समझ आ रही है बात सबको? मैम गर्ल्स का हाँ पता था, ये कमेंट ना आए ऐसा हो नहीं सकता कि मैम लड़कियों का लेक्रिमल ग्लैंड बहुत जल्दी काम करता है, बड़ी जल्दी रो जाती है, उनका दिल बहुत इमोशनल है। तुम्हें जहां दिख जाए वहां लड़का लड़की क्यों करने लग जाते हो? लड़कियों का दिल कमजोर है, लड़कियों का दिमाग कमजोर है। बेटा कुछ नहीं होता, सब बराबरी का खेल है, है ना। थोड़ा बहुत आपको उन्नीस बीस का जो फर्क दिखता है कि भाई ढाई सौ ग्राम का दिल है, पुरुषों में तीन सौ ग्राम का है, इनकी लेक्रिमल ग्रंथि ज़्यादा काम कर रही है, ज़्यादा एक्टिवेट होती है। पुरुषों के अंदर सख्त दिल है, मैं नहीं पिघला, क्यों नहीं पिघला भाई? तुम्हारे आंखों से आंसू नहीं आए, लेक्रिमल ग्लैंड तुम्हारी काम नहीं करी, विटामिन ए की कमी रह गई वहां पर। चलिए जल्दी से बताइए, समझ आया? इसको कहते हैं जीरोप्थेल्मिया। तो हमने तीन रोग यहाँ पे पढ़े। पहला वाला था हमारा जिसे हम क्या कहते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस या रतौंधी। दूसरा हमने बात करी जिसे केराटोमलेशिया कहेंगे, जहां हमारी कॉर्निया क्या हो रही थी, अपारदर्शी हो रही थी। और उससे पहले हमने रतौंधी की बात करी। एंड the last one कि हमारी आंखों से आंसू नहीं बन पा रहे हैं। बोलो सबको क्लियर है? किसी को कोई इशू, कोई परेशानी भाई? ओके।
डन, आगे बढ़े। तो अब विटामिन ए की कमी तो नहीं होने वाली है किसी के शरीर में। विटामिन ए हमारी शरीर में मुख्य तौर पर क्या दिख रहा है, आंखों के अंदर हेल्प करता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका नाम कहीं ना कहीं अगर तुम्हें दिखाई दे तो आप बता सकते हो कि भैया रेटिनॉल है, या हम इसको रेटिनोइक एसिड की जगह लिख सकते हैं। कई लोग इसका बीटा कैरोटीन लिख करके और ऑप्शन में दे देंगे आपको और पूछेंगे बीटा कैरोटीन क्या है, तुम कह दोगे विटामिन ए, क्योंकि गाजर के अंदर बीटा कैरोटीन है। तो एक बार पूछा गया था ऐसा सवाल, इसलिए थोड़ा सा याद रखें। यही बीटा कैरोटीन हमें रेटिनॉल जो है, विटामिन ए जो है, वो भरपूर मात्रा में लेकर के बैठा हुआ है। तो इन अन्य नामों से भी ये यहाँ पर जाना जाता है। और विटामिन ए क्या है? विटामिन ए हमारा फैट सॉल्यूबल है। कभी भावनाओं में बह के ये तो तुम भूल ही जाओगे कि मैम ये वसा में घुलनशील दिखाई देता है, क्योंकि ये कीड़ा के अंदर आ रहा है, वसा में घुलनशील दिखाई दे रहा है। बोलिए सबको विटामिन ए क्लियर हुआ? हाँ भाई, चलो टीजीटी साइंस के लिए बेटा, चलो जैसे भी होता है आपको बिल्कुल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। क्लियर? आंसू में विटामिन ए नहीं होता, आंसू तो बन रहे हैं, आंसू के अंदर तो इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे, ठीक है। आंसू तो आपके आंखों से लेक्रिमल ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि से निकल रहे हैं, लेकिन आंसू बनते हैं विटामिन ए, आंसू नहीं बनते हैं विटामिन ए की कमी से कि मैम अगर विटामिन ए की कमी हो गई तो वो नहीं बनेंगे, क्योंकि दिक्कत अल्टीमेटली कहाँ हो रही है, मेरी आंखों में हो रही है। बोलो समझे बात? नेक्स्ट बात करते हैं इसी कीड़ा यानी कि हमारे जो फैट सोल्यूबल विटामिन होते हैं उनके अंदर नेक्स्ट विटामिन आपका देखा जाता है, जिसको हम यहाँ पर कहेंगे, भैया इधर ध्यान दो, विटामिन डी। ये व्यक्ति क्या लेना चाह रहा है? ये व्यक्ति लेना चाह रहा है विटामिन डी। कहाँ से मिल रहा है मैम इसको? इसको मिल रहा है सूर्य की किरणों से, इसको मिल रहा है सूर्य की किरणों से, ठीक है। जब आप बात करते हैं कि मैम किस प्रकार से हमारा जो विटामिन डी है, हमें क्या लगता है कि केवल और केवल, केवल और केवल हमारी हड्डियों के लिए अच्छा है, हमारे जोड़ों के लिए अच्छा है, मैम विटामिन डी है, ठीक है, तो हड्डियों की बात आ रही होगी कहीं ना कहीं। नहीं, जब विटामिन डी की आप बात करते हो तो वो उसके अलावा भी बहुत सारे फंक्शंस यहाँ पर निभा रहा होता है। जैसे आप सुबह सुबह उठिए और सुबह उठकर, ये नहीं है कि सुबह तुम्हारी बारह बजे हो रही है और तुम बारह बजे उठ के कहाँ जा रहे हो, धूप में, और जा कर के खड़े हो गए धूप में और फिर सोच रहे हो यार विटामिन डी ले रहा हूँ, बड़ा अच्छा लग रहा है। भरी सर्द, भरी गर्मी में अगर तुम दोपहर के बारह बजे जाकर धूप में खड़े हो रहे हो और सोच रहे हो कि तुम्हें विटामिन डी मिल रहा है, तो यह सोच के अपने दिल को गलत तसल्ली नहीं देनी है, क्योंकि आपको ये जो विटामिन डी मिलता है ये सुबह सुबह मिलता है, जब हम अर्ली मॉर्निंग सनराइज के टाइम पे देखते हैं, जब हम सूर्य उदय के टाइम पर उठ करके रनिंग के लिए जा रहे हैं, जॉगिंग के लिए जा रहे हैं, ठीक है, तब हमें ये विटामिन डी मिलता हुआ दिखाई देता है। बोलो बात समझ में आई? ये अकेला ऐसा विटामिन है भैया ये विटामिन डी अकेला ऐसा विटामिन आपको दिख रहा है, ठीक है, जो हमारी बॉडी के अंदर बन रहा है, वरना यूजुअली आपने 90% ऐसे देखे जो हमारी बॉडी में नहीं बनते हैं। 90% विटामिन ऐसे हैं जो हमारी बॉडी में नहीं बनते हैं। क्या है विटामिन डी, जिसे हम क्या नाम देते हैं? कोली कैल्सीफेरॉल नाम दिया जाता है, कोली कैल्सीफेरॉल, कोली कैल्सीफेरॉल। ये यूजुअली जो विटामिन डी है हमारा, ये भी क्या है? वसा में घुलनशील, क्योंकि सबसे पहले हम वसा में घुलने वाले विटामिन्स की बात कर रहे हैं। क्या है ये? फैट सोल्यूबल यहाँ पर दिख रहा है, और क्योंकि हम इसको सनलाइट से प्राप्त करते हैं कहीं ना कहीं, तो हम इसे सनशाइन विटामिन भी कहते हैं, द सनशाइन विटामिन भी यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है, the sunshine vitamin, poor man's vitamin, ये सारे नाम इसको दिए जाते हैं, गरीब आदमी का विटामिन, ठीक है। देखो जो ध्यान से पढ़ लेगा उसका भला हो जाएगा, वरना मैम सब उसी इंतजार में है कि बहुत अटेम्प्ट है, दे देंगे, क्या दिक्कत है। पीडीएफ मिल जाएगी abhinay maths एप्लीकेशन पे, पीडीएफ आपको डल जाएगी क्लास के बाद में। आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां पर फ्री कंटेंट का जो सेक्शन है उसके अंदर A to Z science batch आपको मिल जाएगा, जहां पर आपकी सारी पीडीएफ्स आपकी अवेलेबल हैं, ठीक है। अरे तेरा हीरो बेटा, रुक जाओ रुक जाओ, पढ़ लो पढ़ लो। तो क्या कहेंगे इसको? विटामिन डी सबसे पहले इसका नाम पूछा जाएगा, कोलीकैल्सीफेरॉल है। इसको पुअर मैन विटामिन भी कहते हैं, इसको द सनशाइन विटामिन भी कहते हैं। सनशाइन विटामिन क्यों कह रहे हैं? क्योंकि मैम ये हमें सूर्य की किरणों से प्राप्त हो रहा है। हमारे बॉडी के अंदर एक तो हमें डी दिख रहा है, ठीक है, इसके अलावा दो और दिखाई देते हैं जिन्हें डी टू और डी थ्री कहते हैं, डी टू और डी थ्री कहा जाता है। चलो डी टू और डी थ्री। एक बात बताओ, ये जो तुम कमेंट कर रहे हो कि मैम वो भी आपकी क्लास देख रही है, उससे कहो कि बात करे। बेटा वो क्लास देख रही है, वो पढ़ के सिलेक्शन ले जाएगी और तुम उसको बात करने के लिए मैसेज ही करते रह जाओगे कि भैया बात कर ले। अगर किसी को सच में चाहता, मतलब कोई किसी का भी सपना है ना कि मैम मुझे एक चीज़ है जो अचीव करनी है, कम से कम उसके लिए शिद्दत से पढ़ाई कर लो। अगर वो पढ़ रही है तो तुम भी पढ़ लो, नौकरी ले लो, उसके बाद तुम्हें कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद ब खुद तुमसे बात कर लेगी। लेकिन उससे पहले खुद के लिए, जिसे कहते हैं ना, सबसे पहला खुद से मोहब्बत करना सीखो। सबसे पहले जस्ट लव योरसेल्फ। तो भाई खुद से मोहब्बत करो, पढ़ाई करो, अपना एग्जाम निकालो, फिर देखना बाकी की चीज़ें। वो पढ़ती रह जाएगी, वो क्लास लेती रह जाएगी सोचना, और फिर कहेगी मैं भी उसी क्लास में थी, तुम भी उसी क्लास में थे, और आज तुम कहाँ हो, आज मैं कहाँ हूँ।
नहीं मैम वो क्लास दे, अरे वो क्लास देख रहे हो, तुम क्यों नहीं देख रहे हो? तुम क्लास देखकर उसके मैसेज का इंतजार कर रहे हो। डी टू और डी थ्री, अब ऐसा नहीं है कि केवल ये धूप से ही मिलेगा, इसके बहुत सारे सोर्स हैं। डी वन जिसे हम कोली कैल्सीफेरॉल कह रहे हैं, अगर हम यही चीज प्लांट्स के अंदर बात करें तो इसको एर्गो कैल्सीफेरॉल कहा जाता है, ठीक है, इसको एर्गो कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। किसमें? पादप में, प्लांट्स के अंदर। एर्गो कैल्सीफेरॉल ऑफ प्लांट के नाम से आप इसको जानते हो। यूजुअली हम विटामिन डी को ना केवल कभी-कभी कैल्सीफेरॉल भी लिख देते हैं, केवल कैल्सीफेरॉल भी लिखा जाता है। स्पेसिफिक अगर मैं डी थ्री की बात करूं, अगर मैं बोलूं कि भाई हम किसकी बात कर रहे हैं, हम स्पेसिफाई कर रहे हैं कि प्लांट्स में है या एनिमल्स में है, तो नाम आता है कोली कैल्सीफेरॉल। तब नाम क्या आता है? कोली कैल्सीफेरॉल, ठीक है। तो याद रखेंगे डी वन, डी टू और डी थ्री, ये कहाँ आ गए हम? एनिमल्स के अंदर, जंतुओं के अंदर। तो ये तीन नाम आपसे पूछ लिए जाते हैं कि भैया प्लांट्स में क्या है, एनिमल्स में क्या है, और यूजुअली डी वन किसको कहा जाता है, किसको कहा जाता है। डन, समझ आया? चलो, आपकी बॉडी में जब कार्बोहाइड्रेट बनता है ना, अब तुम्हारे मन में ये भी आ रहा होगा कि मैम ये व्यक्ति धूप में खड़ा हुआ है, मस्त अपना धूप से सनरेज से क्या ले रहा है, विटामिन डी ले रहा है। अब आखिर शरीर में विटामिन डी बन कैसे रहा है? हमारे शरीर के अंदर जब कार्बोहाइड्रेट बनते हैं ना, जब ऊर्जा का स्रोत जैसे हम कार्बोहाइड्रेट कल हम पढ़े थे, जब वो बनते हैं उसके साथ साथ उसके बनते टाइम पर बीच में एक इंटरमीडिएट बन जाता है जिसको नाम दिया जाता है यहाँ पर, जिसको नाम दिया जाता है सेवन। और ये बेसिकली आपको जो दिख रहा है वो एक इंटरमीडिएट की तरह दिख रहा है, मतलब मध्य में आपको कार्बोहाइड्रेट्स के बनते बनते मिड में आपको बनता हुआ ये दिख रहा है। तो नोट कर लेना इसको यहाँ पर seven dehydro cholesterol, seven dehydro cholesterol. ये जो सेवन डिहाइड्रो कोलेस्ट्रॉल है ये हेल्प करेगा हमारे शरीर में विटामिन डी के बनने में। तो आपसे अगर पूछा जाए हमारे शरीर में विटामिन डी कैसे बन रहा है, ऐसा तो नहीं है कि मैम हम धूप में खड़े हुए हमारी स्किन के ऊपर जो सनरेज आई, सूर्य की किरणें आई और हमारे शरीर के अंदर ये लो भैया बड़े तेजी से विटामिन डी का उत्पादन जो है वो शुरू हो गया, हमारी हड्डियां मजबूत हो गई। कुछ लोगों का दिमाग कैसे चलता है, आज जाता हूँ सुबह उठ करके धूप में जाकर के बैठता हूँ और देखो मेरी हड्डियों में बिल्कुल कमी नहीं आएगी, हड्डियाँ जो हैं वो बिल्कुल बढ़िया से कमजोर नहीं होंगी, ठीक है, क्या हो जाएगा, हड्डियां मेरी मजबूत हो जाएंगी। ऐसी थोड़े ना मतलब वहाँ पे कोई वाईफाई लगा हुआ है कि सीधे सीधे तुम्हारी हड्डियों के अंदर विटामिन डी बनना शुरू हो जाएगा। तुम बैठोगे तो आपकी बॉडी के अंदर ये जो सेवन डिहाइड्रो कोलेस्ट्रॉल है ये यहाँ पर आपके कैल्सीफेरॉल को बनाने में मदद करता है, ठीक है।
किसमें मदद कर रहा है? हमारे विटामिन डी को बनाने में मदद करता है। ध्यान ही नहीं देना, पढ़ना थोड़ी है बस इन्हें। अब मैम हम लोग फिर भी विटामिन डी यहाँ से नहीं लेते, हम क्या करते हैं, ऐसे टैबलेट्स आते हैं जिन्हें हम कहते हैं फिश कॉड लिवर ऑयल। कई लोगों ने इसको खाया होगा, कई लोगों ने इसको सुना होगा, एक बहुत अच्छा स्रोत माना जाता है। एक मछली होती है जिसका नाम होता है कॉड, ठीक है, इसके यकृत का तेल, फिश कॉड लिवर ऑयल, इस कॉड मछली के यकृत का तेल, ठीक है, इसके लिवर के ऑयल के ऐसे ऐसे कैप्सूल्स आपको दिखाई देते हैं। आप में से कई लोगों ने कई लोगों ने कैप्सूल शायद खाए होंगे, देखे होंगे, सुना होगा कि भाई फिश कॉड लिवर ऑयल ले लीजिए, विटामिन डी की मात्रा जो है वो आपकी बढ़िया रहेगी। विटामिन ए का भी अच्छा सोर्स इसको हम यहाँ पर मानते हैं। तो जब भी हम ऐसी गोलियों की बात करते हैं, बशर्ते ठीक है जब आपकी बॉडी में कमजोरी बहुत ज़्यादा आ रही है तो भाई सप्लीमेंट्स ही लेने पड़ेंगे। अब तब तो ऐसा नहीं है कि मैम बंदा पेशेंट जो है वो हॉस्पिटल में है, क्यों? क्योंकि उसके शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी हो गई है, कोई बीमारी हो गई है उसको विटामिन, किसी भी विटामिन की कमी से, तब तुम उसे जाके कहोगे भैया कहा था ना हरी सब्जियां खाओ, फल खाओ, और तब तुम उसे जाकर के सजेशन दे के उसे फल खिला रहे हो, तो वर्थ it होगा? नहीं। उस टाइम पे उसकी बॉडी में तुरंत जो है ज़रूरत है इन विटामिन्स की, तब आप क्या करेंगे, तब आप उसको टैबलेट्स जो हैं, टैबलेट्स की फॉर्म में आप उसको दे सकते हैं। मगर जब इमरजेंसी नहीं है तब तो भैया नेचुरल फूड है आपके पास, आप खाइए, फल सब्जियों का सेवन करिए। क्लियर? तो विटामिन डी का बहुत अच्छा स्रोत जो है वो यहाँ पर ये माना जाता है। लेकिन इसके अलावा अगर मैं बात करूं प्राकृतिक सोर्स जिसको हम कहते हैं, उसमें बहुत सारी चीजें आते हैं, जैसे कि आपके आप ओट मील खाते हो, ऑरेंज जूस हो गया, अंडे हैं, मशरूम है, दूध है, है ना, इन सभी के अंदर आपका भरपूर विटामिन डी कहाँ से अल्टीमेटली आपको मिल रहा है। विटामिन डी हमने जिसको बोला कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल। बोलो बात समझ में आई? वसा में घुलनशील ये यहाँ पर दिख रहा है। फ्रूट्स के साइंटिफिक नेम जो इंपॉर्टेंट होंगे वो सेशन के अंदर हम लोग आपको यहाँ पर करवा देंगे, कोई इशू नहीं है। जैसे अभी आपका तुलसी का पूछा गया था, जीडी के अंदर एग्जाम में पूछा था, ओसिमम सैंक्टम हो गया, ठीक है, तो जिसके ज़रूरी होंगे उसके आपको यहाँ पर नोट करा दिए जाएंगे। क्लियर? तो आपको विटामिन डी अब क्या क्या काम करता हुआ दिख रहा है इसको फटाफट से एक बार लिखेंगे। विटामिन डी या कैल्सीफेरॉल शरीर में कैल्शियम को बनाता है, ठीक है, कैल्शियम फॉर्मेशन में हेल्प करता है। क्या कर रहा है भाई शरीर में? कैल्शियम बनाता है। सोर्स आपको समझ में आया कहाँ कहाँ से ये हमें मिल सकता है। दूसरी चीज, मेंटेन्स बोन, हड्डियों को मजबूत रखेगा, दांतों को मजबूत रखता है, ठीक है, आपके मसूड़ों को मजबूत रखता हुआ दिखाई देता है। यही विटामिन डी अगर कमी हो जाए तो मैम सारी की सारी समस्या हमारी हड्डियों के ऊपर चली जाती है, हमारे बोन्स के ऊपर चली जाती है। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, ये हमारी हड्डियों को मजबूत कर रहा है, ठीक है, हड्डियों को मजबूत करता है। अब जब कैल्शियम हड्डियों में भरपूर होगा तो हड्डियां कमजोर वैसे भी नहीं होंगी, लेकिन मान लीजिए कोई ऐसा है जो भैया ना दूध पी रहा है, ना ही प्रॉपरली वो विटामिन डी ले रहा है, तो उसकी शरीर के अंदर कमी से कुछ रोग हो जाते हैं जिन्हें कहा जाता है रिकेट्स। ठीक है, ये क्या हो रहा है, विटामिन डी की कमी से दिखाई दे रहा है रिकेट्स। क्या होता है इसके अंदर, ये बच्चों में, छोटे बच्चों के अंदर आपको दिखाई देगा। ठीक है, बच्चों में कैल्शियम की कमी से। आपने ये भी देखा होगा कई लोगों के शरीर में जब विटामिन डी की कमी होती है तो उनको ना थकान बहुत ज़्यादा फील होती है। एक बहुत बेसिक सिम्टम है, उनके मूड चेंज होने शुरू हो जाते हैं, उनको थकान बहुत ज़्यादा फील होती है, लेकिन आप लोग उसका अंदाज़ा नहीं लगा पाते। आप कहते हो यार हो सकता है काम बहुत ज़्यादा कर लिया है, ठीक है, थकावट इस वजह से हो रही है। आप याद रखना जब भी शरीर में ये विटामिन डी की कमी हो जाएगी तो बहुत बड़ा सिम्टम, आप थोड़ा सा काम करोगे आपको इतनी थकावट होगी, आपको लगेगा जैसे आज दिन भर सुबह से मैं बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करके आया हूँ, मुझे यहाँ पर थकावट बहुत ज़्यादा हो रही है। क्लियर? तो याद रखेंगे कि भैया विटामिन डी की कमी से मूड चेंज हो रहा है, हड्डियों में दर्द हो रहा है, जोड़ों में दर्द हो रहा है, आपके थकावट फटीग बहुत ज़्यादा आपको फील हो रही है। इन सभी सिम्टम्स को यहाँ पर माना जाता है। आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से अलग-अलग सिम्टम्स इंसान को दिखाई देते हैं। मांसपेशियों में दर्द तो आमतौर पे बात देखी जाती है कि भाई हड्डियों में, जोड़ों में, मांसपेशियों में दर्द हो रहा है तो लोग समझ जाते हैं। क्लियर? बाकी मेन क्या है भैया आपका फटीग, थकावट। अब मैम मान लीजिए कि मेरे शरीर में विटामिन डी की बहुत ज़्यादा कमी थी, तो किसी छोटे बच्चे के अंदर जब कमी हो जाती है तो उसकी हड्डियां ना कुछ ऐसी हो जाती हैं, मुड़ जाती हैं। अगर तुम एक नॉर्मल बच्चे की हड्डी देखोगे तो वो कुछ ऐसी सीधे दिखाई देंगे, लेकिन जिसके अंदर विटामिन डी की कमी होगी उसकी हड्डियां मुड़ जाएंगी। ठीक है, उसकी हड्डियां क्या होती हैं, मुड़ जाती हैं। आपको छोटे बच्चे कुछ इस प्रकार से मुड़े हुए हड्डी के साथ दिखाई देते हैं। इस बीमारी को कहते हैं रिकेट्स। और यही चीज़ जब बड़ों में हो जाती है तो उसको नाम बदल के ऑस्टियोमलेशिया कहा जाता है। ये दोनों किसके दिक्कत, किसके आपके डिसऑर्डर्स हैं? हाँ, विटामिन डी की कमी से देखे जाते हैं। ठीक है, फिर डॉक्टर साहब दवाई देते हैं कि भाई पंद्रह दिन में एक बार खा लो, कैल्शियम की सिपकैल टैबलेट डेली खा लो, या आप कहोगे कि एक महीने में एक बार खा लो एक दवाई, जो भी डॉक्टर अकॉर्डिंगली कि आपको कितनी कमी है उस हिसाब से फिर आपको दवाइयाँ दी जाती हैं। बोलो, सबको बात समझ आ रही है? बोलिए भाई।
कैल्शियम के अदर सोर्सेज यही सब देखे जाते हैं। ऑरेंज जूस आप पी रहे हैं या दूध आप पी रहे हैं, चीज़ खा रहे हैं, पनीर खा रहे हैं, ये सारे मुख्य सोर्सेज हमारे विटामिन डी के, कैल्शियम के देखे जाते हैं। क्लियर? हाँ, तो भाई ये समस्या दिखाई देती है। अच्छा, एक प्रॉब्लम और हमें यहाँ पर दिखती है कि चलो मैम बच्चों में आपने बोला रिकेट्स हो रहा है, ठीक है, बच्चों में ये जो समस्या है इसको हमने नाम दिया रिकेट्स का। यही चीज अगर बड़ों में हो गई तो मैंने नाम दिया ऑस्टियो मलेशिया, ठीक है, किसमें? एडल्ट्स में। एक रोग और यहाँ पर देखा जाता है जिसे कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस, जो विटामिन डी की कमी से तो होता ही होता है, लेकिन वो बुढ़ापे में ना एक जेनेटिक फैक्टर के तौर पे भी देखा जाता है कि भाई आनुवांशिक सा दिखाई दे रहा है। तुम किसका पूछो, कीट का या ची, चीते का, किसका पूछना किसका जा रहे हो? ठीक है, एक रोग और हमें यहाँ पर दिखता है जिसे कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। नाम से इसका मतलब समझेंगे कि what is osteoporosis. Osteo word आता है, ऑस्टियो वर्ड आता है हमारी बोन के लिए। अब मैं आपसे कहूं ये पोर, पोर मतलब मैम छिद्र हो गए, मतलब पोर्स हो गए, छोटे छोटे से हड्डी में क्या हो रहे हैं, छेद हो रहे हैं, दिख रहा है, इसे कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। बुढ़ापे में ये समस्या बहुत ज्यादा दिखती है। मान लीजिए किसी व्यक्ति की ये हड्डी है, इधर ध्यान दो भाई, ये हड्डी है, बाहर की तरफ मैम इसका जो ब्लड है वो बह रहा है, नॉर्मल आमतौर पे जो ब्लड हड्डी के बाहर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब मेरी इस हड्डी के अंदर जितना भी कैल्शियम था, ठीक है, मेरी बॉडी में जो रोग हुआ ऑस्टियोपोरोसिस, उसकी वजह से यहाँ से हड्डी का कैल्शियम निकल के कहाँ जा रहा है, बाहर निकलता जा रहा है। कहाँ निकलता जा रहा है, बाहर निकलता जा रहा है। यानी कि मैं इसको बहुत आम तरीके से क्या कह सकती हूँ कि चलो कि ये जो कैल्शियम है, ये जो मेरा ब्लड में जा रहा है, मतलब मेरी हड्डी में क्या हो जाएगा, छेद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हड्डी का कैल्शियम कहाँ चला गया, निकल के बाहर ब्लड में चला गया। तो आप क्या इसको ये कह सकते हो कि मैम हड्डियों में छेद हो जाएंगे? क्यों भाई, हड्डियों में छेद हो जाएंगे, यही कंडीशन हो जाएगी। क्यों मैम? यहां से जितना भी कैल्शियम था वो निकल निकल के कहाँ चला गया, वो निकल निकल के बाहर चला गया। कहाँ बाहर? आपके ब्लड के अंदर। कैल्शियम कहाँ चला गया? आपके ब्लड के अंदर चला गया और हड्डी में कुछ इस प्रकार से छेद हो गए। अब जरा सी भी अगर चोट लगेगी बुढ़ापे में तो क्या इनकी हड्डी चटकेगी या नहीं चटकेगी, ये बताओ, जल्दी बताओ। FOUNDATION 2.0 में क्लास होगी, जब भी स्टार्ट होगी सत्रह तारीख से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है।
जल्दी से बताओ भाई, इसे कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। तो दोनों बीमारियां अलग अलग हैं। जो बच्चों में आपको दिख रहा था ये रिकेट्स था, बड़ों में हुआ ऑस्टियोमलेशिया बोला, और अगर हड्डियों में छेद हो रहे हैं कैल्शियम के बाहर निकलने की वजह से उसको ऑस्टियोपोरोसिस कहा जाता है। ऑस्टियोमलेशिया में हड्डियां जो है वो मुड़ती हुई दिखाई दे रही हैं, लेकिन ऑस्टियोपोरोसिस में इतने सारे छेद, ये तो एक नॉर्मल हड्डी है जो हल्के फुल्के से हमें स्पेस दिख रहा है, लेकिन एक ऑस्टियोपोरोसिस वाली हड्डी में आप छेद जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं कितने ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। बोलो भाई। नहीं बेटा, इंग्लिश आपकी रशिका मैम पढ़ाती हैं, ठीक है, मैम आपको साइंस पढ़ा रही हैं। ये देखो क्लास में पुतिन साहब भी आ गए हैं। फिजिक्स करेंगे, इसके बाद करेंगे, पहले बायो कर रहे हैं, फिर केमिस्ट्री, फिर फिजिक्स प्रॉपर करेंगे। तो समझ आई चीज़ें। तो विटामिन डी की कमी क्या क्या करा सकती है मैम? फिर हड्डी जो हमारी है कमज़ोर हो जाती है, फिर हम सोचते हैं अरे यार अभी से हड्डियां कमज़ोर हो गई। इवन एक चीज़ और याद रखना, आप में से कितने व्यक्ति, कितने लोग, कितने साथी ऐसे हैं जो चाय और कॉफ़ी के बड़े शौकीन हैं, जिन्हें मैम अगर चाय कॉफ़ी ना मिले तो उनका दिन नहीं गुजरता, कि सुबह उठेंगे एक, एक प्याले चाय के साथ, रात को एक कप चाय चाहिए, कॉफ़ी चाहिए। अगर आप भी इस एज पर बहुत ज़्यादा सेवन कर रहे हैं तीस वर्ष की आयु से पहले पहले, तो आप याद रखिएगा कि आपके शरीर में कुछ और तो पता नहीं, लेकिन मैम कैल्शियम की कमी ज़रूर हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि ज़्यादा चाय और कॉफ़ी का सेवन हमारी हड्डियों को ही कमज़ोर करता है। फिर जो तुम अभी से इस उम्र में अपनी दादी के सामने कहोगे कि भैया मेरे तो कमर में दर्द हो रहा है या मेरे घुटने दर्द कर रहे हैं, तो रीज़न आप जानते हैं कि आपने अभी से ये चाय के प्याले की जो अमाउंट है वो आपने बढ़ा दी है। तो आपने क्या करना है, आपने कम मात्रा में पियो, चाय कॉफ़ी पियो, मना नहीं है, लेकिन किसी भी चीज़ की लत आदि नहीं होना चाहिए। ज़्यादा मात्रा हर चीज़ के नुकसानदेह होती है। एक बहुत छोटा सा, एक बहुत प्यारा सा एग्जाम्पल, मान लो कि कोई स्टूडेंट है जो कभी चाय और कॉफ़ी नहीं पिया है, ठीक है, लेकिन जस्ट because कि उसको पढ़ना होता है कि मैम मुझे रातों में जगना है, दिन भर मैं काम कर रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं रात में कम से कम चार पाँच घंटे पढ़ पाऊँ, तो मैंने आधा कप कॉफ़ी पीना शुरू कर दिया। कॉफ़ी ने क्या किया, बॉडी को एक्टिव कर दिया, मैंने जो नींद थी उसे भगा दी। अब मैंने तो कॉफ़ी पी किस काम से, ताकि मेरी नींद चली जाए। मैंने वही पढ़ाई अपनी कंटिन्यू करी, पढ़ते पढ़ते मेरा एग्जाम तो निकल गया, लेकिन जो रात भर डेली मैंने कॉफ़ी पी, हर रात जो मैंने ज़रा सा आधा कप कॉफ़ी पी, वो कॉफ़ी मेरे शरीर को आदत लगा दी। अब अगर मैं एक दिन कॉफ़ी ना पीऊँ तो क्या होता है, तो आपको कॉफ़ी के बिना बहुत ज़्यादा सुस्त फीलिंग आती है, बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है कि भैया अब कुछ काम ही नहीं हो रहा, थकावट बहुत ज़्यादा है, आपको दिन भर ऐसा लगेगा कि आप बहुत ज़्यादा स्लीपी फील कर रहे हो। इसे कहते हैं आदत लगाना।
बोलो भाई। तो आप भी अगर ऐसा कुछ कर रहे हैं, ऐसी आदत डाल रहे हैं, आदत सबकी बुरी होती है, सब समझ रहे हो, सबकी आदत बुरी होती है, चाहे चाय कॉफी हो या तुमने कोई और आदत डाल रखी हो। तो भैया आदतें सुधार लो, आदत नशा हर चीज करनी है तो पढ़ाई का करो, सिलेक्शन का करो, और कुछ भी नहीं। पीडीएफ कहाँ मिलेगी ये देखो, अरे बाबा पीडीएफ मिलेगी abhinay maths application पे, आप उसको डाउनलोड करिए, वहां पर एक सेक्शन आपको दिखेगा फ्री कंटेंट का, उसके अंदर आपको मिल जाएगी आपकी पीडीएफ। क्लियर? दोनों चीजों में अंतर है। अगर तुम कहोगे कि मैम मम्मी दूध पीने के लिए कहती हैं, दूध में ट्रिप्टोफैन पाया जाता है और ट्रिप्टोफैन तुम्हें नींद लाने का काम करेगा, तो तुम रात में दूध पी के चैन से सो सकते हो। वो स्लीप इंड्यूसिंग एजेंट होता है। कभी सुबह उठ के दूध पीना, आपको लगेगा दिन भर यार बहुत थकान हो रही है, बड़ा नींद आ रही है, क्योंकि ट्रिप्टोफैन एक्टिवेट होता है और तुरंत तुम्हें नींद लाने का काम करता है। समझे? तो ये अंतर है ऑस्टियोमलेशिया और ऑस्टियोपोरोसिस में। क्यों हो रहा है? विटामिन डी की कमी से हो रहा है। अगले पे आते हैं जिसे कहते हैं विटामिन ई। क्या कह रहे हो कि मैम इसी का इंतजार था, विटामिन ई का। विटामिन ई वही है जो आपकी सुंदरता, आपकी ब्यूटी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। अब ऐसा नहीं है कि मैम हम लोग तो छोटे-छोटे से कैप्सूल्स ले आते हैं और उसी से काम चल जाता है ना। विटामिन ई ध्यान दीजिए, जिसको कहा जाता है टोकोफेरॉल। टोको डी को बोला था कैल्सीफेरॉल, इसको बोलेंगे टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल, ये टोकोफेरॉल बहुत सारे काम करता है, ऐसा नहीं सिर्फ ब्यूटी में काम कर रहा हो। चलो जितना ध्यान यहाँ लगा लोगे, आज शायद सेशन के एंड में मुझे आप में से जितने साथी हैं, है ना, अगर सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, लेकिन ये ज़रूर बता के जाना कि आपको अब से विटामिन ख-, पढ़ने के बाद बर्गर पिज्ज़ा और जंक फूड खाने की लत लग रहा है, कम करनी चाहिए या नहीं। तो इसलिए ध्यान से सुन लेना सभी, क्योंकि आप लोगों के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो यहाँ पर ये लाइफ का देखा जाएगा, ये तुम्हारे सिलेबस से हटके तुम्हारे जीवन को सुधार देगा। चलो इसे कहते हैं टोकोफेरॉल। अब मैम अगर मैं टोकोफेरॉल की बात कर रही हूँ तो हम लोग तो क्या करते हैं, हम लोग तो ये वाले कैप्सूल्स ले आते हैं कि भाई कौन हरी सब्जियां खाए, क्योंकि इसका बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है सभी हरी पत्तेदार सब्जियां, ना कि ये हरे हरे कैप्सूल्स जो तुम लोग लेकर आ जाते हो। और फिर क्या करते हो, मतलब लड़कियां हो चाहे लड़के हों, वो इन्हीं कैप्सूल्स को लाके फेस पैक बना के लगा रहे हैं कि मैम आज तो घर में जा कर के बढ़िया से फेस पैक बनाऊंगा और इन्हीं कैप्सूल्स को लगा करके अपनी स्किन पे ग्लो लेकर आऊँगा। इतना तुम्हें पता है कि विटामिन ई इन कैप्सूल्स के जरिए तुम्हारी स्किन को ग्लो करा रहा है, आपकी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट का काम कर रहा है, तो भैया फिर जो प्राकृतिक सोर्स हैं उन्हें लेने में काहे दिक्कत होती है? ऐसा तो नहीं है कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो, अफोर्डेबल ना हो, ऐसा भी नहीं है, है ना, ऐसा भी नहीं है। तो ये सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है याद रखिएगा, विटामिन ई की जब हम बात करेंगे अगर मैंने इसे पहले नाम दिया टोकोफेरॉल, तो इसको एक और नाम दिया जाता है जिसे कहते हैं beauty vitamin, beauty vitamin, beauty vitamin. इसके स्रोत अगर आप देखेंगे तो ज्यादा से ज्यादा मूंगफली आप खाते हैं, मूंगफली आप खाते हैं, अभी पूरी ठंड में लोग मूंगफली खाते हैं ना, तो मूंगफली के अंदर मिल जाता है। साथ में आप बादाम देखते हैं, बादाम के अंदर जितने सूखे मेवे होंगे उसमें मिलेगा। हरी पत्तेदार सब्जियां, आपने अगर पालक नहीं खाना शुरू किया है तो पालक खाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि पालक के अंदर भी सीजन चल रहा है, बथुआ, मेथी, पालक बहुत बढ़िया तरीके से इस टाइम पर अवेलेबल है, तो क्यों नहीं खाते हो भाई, कितना ही महंगा है। यही मैं अगर तुमसे बात करूं कि बेटा एवोकेडो में मिलता है विटामिन ई, जो फल तुम्हें शायद गांव में, शहरों में कहीं में तो मिलेगा भी नहीं, ठीक है। तो भाई अगर हम इसकी बात करें, ये भी बहुत अच्छा फल माना जाता है, कॉस्टली है काफ़ी, हर जगह मिलता भी नहीं है, लेकिन, लेकिन ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। चाहे तुम अपने कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की बात करो, मतलब मैम हमारी जो हृदय प्रणाली है उसकी बात करें, हमारी किडनीज की बात करें, इन सब के फंक्शनिंग के लिए, पूरी बॉडी फंक्शनिंग के लिए ये आपका बहुत हेल्दी फ्रूट यहाँ पर माना जाता है एवोकेडो, ठीक है। आपके बाकी जो सस्ते आपके सोर्सेज हैं वो तुम्हें खाने नहीं होते कि मैम हरी पत्तेदार सब्जियां खा लें, है ना। ब्यूटी पार्लर में तो मैम वो कैप्सूल इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन जो हमें घर में मिल रहे हैं वो क्यों नहीं खाते। तो बहुत अच्छे सोर्सेज यहाँ पर ये माने जाते हैं, क्योंकि यही विटामिन हमारा एक एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे काम कर रहा है। अब तुम कह रहे हो भाई ब्यूटी, सुंदरता, सुंदरता कैसे आएगी जब आपके शरीर के अंदर कोई भी विषाक्त पदार्थ, कोई भी टॉक्सिक पदार्थ जो है वो नहीं होगा। आपसे डॉक्टर साहब क्या कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पानी पियो। जब आप पानी ज़्यादा पियोगे, आठ ग्लास पानी पीना है तुम्हें डेली, तुमने अगर आठ ग्लास पानी डेली पी लिया तो क्या होगा कि मैम हमारी बॉडी में ये एंटीऑक्सीडेंट का काम करेगा। जितना भी टॉक्सिक वेस्ट होगा वो जब हम बार बार यूरिनेशन के लिए जाएंगे तो वो यूरिन के जरिए पास हो जाएगा। तो कम से कम हमारी स्किन को जो रिक्वायरमेंट है, हमारी स्किन के लिए, हमारी त्वचा के लिए, हमारी बालों के लिए जो रिक्वायरमेंट मेन देखी जाती है, आप कम से कम उसको तो पूरा करो। और वो कैसे पूरा होगी? आपको जब इन सभी सोर्सेस को यहाँ पर कंज्यूम करना पड़ेगा तब। बोलो बात समझ पा रहे हो? तो इसीलिए इसको कहते हैं कि भैया ये ब्यूटी विटामिन है, क्योंकि ये अंदर से आपको साफ करेगा, आपकी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट का काम करेगा और ये आपको यहाँ पर हेल्प करता है स्किन में ग्लो लाने में। दूसरी चीज, यही विटामिन हमारे प्रजनन अंगों को, हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को भी मेंटेन करता है, ठीक है।
रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को भी ये मेंटेन करता है, प्रजनन अंगों को, उनका संतुलन हो, उनका नियंत्रण हो, उसको बनाता है। ठीक है, तो अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ कि ये रिप्रोडक्शन में हेल्प कर रहा है, एक तरीके से रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की ग्रोथ में हेल्प कर रहा है, तो क्या मैं इसको रिप्रोडक्टिव विटामिन कह सकती हूँ? क्यों भाई, क्या मैं इसका एक और नाम यहाँ पर दे सकती हूँ कि this is also called as reproductive vitamin? बोलो, कितने नाम हमने पढ़े हैं यहाँ पर। सबसे पहले हमने बात करी, ये विटामिन ई को टोकोफेरॉल कहा जाता है, रिप्रोडक्टिव विटामिन कहा जाता है, ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। क्लियर? अब मैम आप एक बात बताओ, अगर ये प्रजनन अंगों में मदद कर रहा है, नॉर्मल स्पर्म का प्रोडक्शन है, ओवम का प्रोडक्शन है, उसमें हेल्प कर रहा है, मान लीजिए अगर इसकी शरीर में कमी हो जाए, अगर ये प्रॉपरली नहीं बन पाए शरीर के अंदर, तब क्या होगा? तो सिंपल सी कहानी है, आपके प्रजनन अंग काम नहीं कर पाएंगे, आपकी स्किन जो है वो डल सी हो जाएगी, पिगमेंटेड स्किन हो जाएगी, स्किन पे दाग धब्बे बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। प्रजनन अंग जब काम नहीं करेंगे तो बांझपन का रोग हो जाएगा, स्टेरिलिटी आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये सभी रोग हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं। ठीक है, ये प्रजनन अंगों को यहाँ पर मेंटेन कर रहा है, जिस कारणवश आप इसे क्या कहते हो कि भैया ये अगर मैं इसकी डेफिशिएंसी की बात करूं, इसकी कमी की बात करूं, ठीक है, तो कौन सा रोग हो जाएगा? स्टेरिलिटी, या जिसे आप कहते हो हिंदी में बांझपन। ठीक है, इसके अलावा आपको क्या दिखाई देगा? पिगमेंटेड स्किन, ठीक है, डल स्किन, त्वचा पर दाग धब्बे। समझ पा रहे हो बात को? चलो, तो ये कमी की वजह से हो रहा है। ये सारे रोग आपको किसकी वजह से दिख रहे हैं? अगर विटामिन ई की कमी हो जाए तो। इसको मैं कई नामों से यहाँ पर जानी, जैसे कि इसके नाम अलग से नोट कर लेना जिसने भी नहीं करे हों। ठीक है, विटामिन ई की जब हम बात करते हैं, इसे कहते हैं टोकोफेरॉल, इसे हमने बोला ब्यूटी विटामिन, इसको मैंने बोला रिप्रोडक्टिव विटामिन, इसको हम बोलेंगे anti sterility विटामिन, anti sterility विटामिन। Anti sterility मतलब जो हमें स्टेरिलिटी से बचाए, जो हमें बांझपन से बचाए। तो ये चारों ही नाम अलग-अलग तरीके से आप इसको यहाँ पर दे सकते हो। बोलो इसमें किसी को कोई डाउट, कोई क्वेरी? हाँ भाई, मतलब कभी-कभी लगता है तुमको पढ़ने के अलावा दुनिया भर की चीजें याद रहती हैं, लेकिन मैम पढ़ने से मतलब नहीं है, पढ़ने से मतलब नहीं है, ठीक है। और ये जो हम फिश कॉड लिवर ऑयल पढ़ रहे थे, याद रखना इसके अंदर विटामिन ई नहीं होगा, इसके अंदर विटामिन ई नहीं होगा, ये था डी था, दोनों का बहुत अच्छा सोर्स था। चलिए, ब्रज से officer, thank you so much.